हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आज मैं लेके आया हूं और एक Figma prototyping tutorial. और ये वीडियो काफ़ी स्पेशल है क्योंकि इस वीडियो में मैंने कोलैबोरेट किया है एक बहुत ही अमेजिंग यूआई डिजाइनर के साथ जिनका नाम है रीना ग्रिम, जो कि मेरी काफ़ी अच्छी दोस्त भी है। अगर आप इनका इंस्टाग्राम प्रोफाइल जाके चेकआउट करोगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन Figma के prototyping tutorials और आइडियाज देखने मिल जाएंगे। और आज हम जो Figma का प्रोटोटाइप एंड डिजाइन एनिमेट करेंगे वो भी इन्हीं का कॉन्सेप्ट है। So big shout out to her. Make sure कि आप रीना ग्रिम को जाके इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर है हम लोग Figma के अंदर। मैं स्टार्ट करूंगा एक न्यू पेज क्रिएट करके। अगर आप लोग चाहो तो होम पेज पर जाकर एक new design file, fresh new file create करके भी स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं प्लस में क्लिक करूँगा और ये होगा हमारा, आम, इसे नाम दे देते हैं प्रैक्टिस। ऑल राइट, तो शुरू करेंगे सबसे पहले तो फ्रेम टूल सेलेक्ट करके और मैं बनाऊंगा एक मैकबुक प्रो 16 का फ्रेम। ऑल राइट, इसे मैं नाम दे दूंगा 1। एंड फिर हम लोग यहाँ पर जाकर एक एलिप्स सेलेक्ट करेंगे, एक बड़ा सा सर्कल बनाएंगे कुछ इस तरीके से और इसे सेंटर में प्लेस कर देंगे like so. Okay, that is perfect. तो मेक श्योर करना है कि ये जो सर्कल हम बनाएंगे ये पूरे फ्रेम को कवर करे। और एक बार आपको प्रॉपर साइज़ मिल गई जो आप सेटिस्फाई हो जो साइज़ से, फिर मैं इसको बाहर निकाल लूँगा इस फ्रेम के। तो मेक श्योर करूँगा इसे सेलेक्ट करके इस तरीके से बाहर निकालना है। फिर मैं ऐड करूँगा एक ग्रेडियंट। अभी इस पर एक फिल ऐड किया हुआ है तो यहाँ पर जाएंगे और सेलेक्ट करेंगे ग्रेडियंट और इसे मैं सेट कर दूंगा लिनियर से रेडियल ग्रेडियंट पर। और सबसे पहला जो टेक्स्ट होगा और जो डोनट होगा वो है ब्लूबेरी का। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी जो कलर पैलेट है ऐड कर रखा है, तो मैं सेम कलर्स लूँगा। अगर आप लोग चाहो तो ये प्रोजेक्ट फाइल जो है वो डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और फिर सेम आप जो है वो कलर्स यूज़ कर सकते हो। ओके, तो ये हो गया हमारा पहला सर्कल। क्योंकि हम लोग तीन स्लाइड्स बना रहे हैं तो मैं तीन सर्कल्स बनाऊंगा, एक्चुअली तीन फ्रेम्स बना रहे हैं, पता नहीं मैं स्लाइड्स बार बार क्यों बोलते रहता हूँ। सेकेंड जो होगा वो होगा I think it's going to be green apple. Okay, तो उसी टाइप के कलर्स मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगा। एंड थर्ड जो होगा वो होगा caramel. All right, there we go. अब हम सारे सर्कल्स को सिलेक्ट करेंगे और अलाइन में जाकर प्रॉपरली सेंटर में अलाइन कर देंगे। अब मैं नाम दे देता हूँ सबसे पहले तो, ताकि मैं कंफ्यूज ना हूँ। तो सबसे पहले जो सर्कल है, एक्चुअली इसे अलाइन करने से पहले भी पहले ही हमें नाम दे देना चाहिए था। तो पहला जो सर्कल है ये है ब्लूबेरी। जो ग्रीन वाला सर्कल है वो होगा ग्रीन एप्पल एंड जो थर्ड वाला है वो होगा कैरमल। और एक चीज़ का यहाँ पर आपको ख़ास ध्यान रखना है कि जैसे ये फर्स्ट स्लाइड है, फर्स्ट स्लाइड में ये बैकग्राउंड होने वाला है तो वो नीचे रहेगा, सेकंड स्लाइड ऊपर और थर्ड स्लाइड उसके भी ऊपर। तो मैं सारे ही सर्कल्स को सिलेक्ट करके प्रॉपरली फिर से अलाइन कर देता हूँ और फिर मैं यहाँ पर इस तरीके से प्लेस कर दूंगा सेंटर में। जो बाकी के ये जो दो सर्कल है, ब्लूबेरी तो हमारा फर्स्ट स्लाइड होने वाला है, तो इन बाकी दोनों सर्कल्स को सिलेक्ट करेंगे और जो साइज़ है वो मैं सेट कर दूंगा वन पे। तो ये यहाँ पर एक डॉट जैसा बन के आ जाएगा। तो हमें इसे सेलेक्ट करके मूव करना है यहाँ पर इस तरीके से। अब मैं ऐड करूँगा डोनट। तो डोनट ऐड करने के लिए मैं एक रेक्टेंगल यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। ऑल्ट और शिफ्ट होल्ड करोगे तो सेंटर से आप परफेक्ट एक स्क्वायर बना सकते हो। फिर मैं जाऊँगा फिल में और यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे इमेज सेक्शन में चूज़ इमेज, और पहला होगा हमारा ब्लूबेरी, तो उसे हम ऐड कर लेते हैं इस तरीके से। सो, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अब मैं इसे सबसे पहले तो फ्रेम के बाहर ले लूँगा ताकि हम प्रॉपरली सीन को क्रिएट कर पाए। तो साइज़ मुझे ये सही लग रहा है, आई थिंक येस, थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, I think around 800 should be fine. Okay, तो इसे फ्रेम के बाहर ले लेंगे, ऑल्ट होल्ड करके क्लिक करके ड्रैग करेंगे जिससे एक डुप्लीकेट मिल जाए हमें, और इसे एक्चुअली मैं नीचे ले लूँगा ऐसे। ओके, और, और एक डुप्लीकेट। फिर इन दोनों का जो साइज़ है उसे हम सेट कर देंगे अराउंड 450 पर। 450 बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा, आई थिंक 600 सही रहेगा। और एक डुप्लीकेट बना लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। फिर हम क्विकली जाकर यहाँ पर डोनट्स स्विच कर लेंगे दूसरे डोनट्स के साथ। तो सेकेंड है हमारा ग्रीन एप्पल, थर्ड होगा हमारा कैरमल, एंड फोर्थ स्लाइड तो नहीं है बट वो दिखने वाला है, तो इसलिए मैं फोर्थ डोनट भी ऐड कर लेता हूँ स्ट्रॉबेरी वाला। आप जितने भी सीन्स क्रिएट करना चाहो क्रिएट कर सकते हो। एक बार आपको प्रोसेस समझ में आ गया तो आप जैसा चाहो वो सीन आप क्रिएट कर पाओगे। डोनट्स की जगह पे कोई और एलिमेंट भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इन्हें अलाइन कर देता हूँ प्रॉपरली, सही है, सही तरीके से अलाइन हो गए। अब हम इसे इन्हें सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और ऐड ऑटो लेआउट करेंगे, ठीक है। इस लेआउट का नाम मैं दे देता हूँ ऑटो लेआउट। अब इससे फ़ायदा यह है, ऑटो लेआउट क्रिएट करने के बाद जब मैं इसे सिलेक्ट करूँगा और मुझे एडजस्ट करना होगा तो मैं बस इसी तरीके से बस ईजिली इन्हें ड्रैग करके एडजस्ट कर सकता हूँ। तो बहुत ज़्यादा टाइम बच जाएगा जब हमें कोई भी एडजस्टमेंट बाद में करना पड़ेगा। तो फिर मैं इसे फिर से सेलेक्ट करूँगा और इसे एक फ्रेम के अंदर डाल देंगे। तो राइट क्लिक करेंगे एंड क्लिक करेंगे फ्रेम सिलेक्शन पर। ये हो गया हमारा फ्रेम, इसे मैं नाम दे दूंगा डोनट एंड फिर इसे हम ड्रैग कर लेंगे हमारे फ्रेम वन के अंदर। सिंपली मैं यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप इस तरीके से कर सकता हूँ और अगर मैं चाहूँ तो इस ऑटो लेआउट में जाकर इन्हें थोड़ा और एडजस्ट कर सकता हूँ ताकि फ्रेम में दिखे कुछ ऐसे।
आई थिंक साइज़ मैं थोड़ी और छोटी करूँगा इनकी, बाकी जो डोनट्स हैं उनकी अराउंड 500 सही रहेगा। फिर मैं ऐड कर देता हूँ टेक्स्ट, तो यहाँ पर टेक्स्ट टूल सिलेक्ट करेंगे, जो भी टेक्स्ट आपको ऐड करना है। तो क्योंकि हमारा पहला डोनट है ब्लूबेरी, तो मैं ब्लूबेरी ही टाइप कर लेता हूँ। फॉन्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ धर्मा गॉथिक राउंडेड। अब अगेन कोई भी फॉन्ट यूज़ कर सकते हो जो भी आपको पसंद हो। और इससे फिर से मैं फ्रेम के बाहर लेके जाता हूँ क्योंकि टेक्स्ट भी हमारा एनिमेट होगा तो उसी हिसाब से इन्हें सेट करेंगे। क्लिक करके ऑल्ट होल्ड करके क्लिक एंड ड्रैग करेंगे डुप्लीकेट बनाने के लिए, और, और एक डुप्लीकेट इस तरीके से। जो सेकंड टेक्स्ट होगा वो होगा हमारा ग्रीन एप्पल एंड जो थर्ड होगा वो होगा कैरमल। अब मैं क्या करूँगा, इससे पहले तो मैं अलाइन कर देता हूँ बीच में यहाँ पर, और मेक श्योर करना है कि मैं डोनट्स के नीचे इसे प्लेस करूँ। एंड फिर इन दोनों ही टेक्स्ट को मैं सेलेक्ट करूँगा और अलाइन कर दूंगा इस तरीके से एक साथ। और यहाँ पर हम सेट कर सकते हैं, वैसे तो ज़रूरत नहीं है बट ठीक है। एंड फिर इसका जो साइज़ है, अभी जो साइज़ है वो सेट है 400 पर, तो इसे मैं सेट कर दूंगा 1 पे। एंड फिर से ये इस तरीके से हमें एक डॉट मिल जाता है, मतलब कि बहुत छोटा हो जाएगा टेक्स्ट। एंड इससे मैं यहाँ पर प्लेस कर दूंगा ताकि वो दिखे भी नहीं। एंड फिर हम ऐड करेंगे कुछ लीव्स, सीन को थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। तो मैं स्क्वायर फिर से सेलेक्ट करूँगा इस तरीके से, और यहाँ पर जाकर हम ऐड कर देंगे लीव्स जो मेरे पास है। तो एक यहाँ पर कुछ इस तरीके से शिफ्ट होल्ड करके हम स्केल कर सकते हैं इसे छोटा या बड़ा जैसे भी रखना हो, और ऑल्ट क्लिक ड्रैग करके इस तरीके से डुप्लीकेट्स बना सकते हैं। एंड यहाँ पर एक डुप्लीकेट, इस बार मैं इसे चेंज करूँगा, मेरे पास दो लीव्स है। वैसे तो मैं यहाँ पर लेज़ी हो रहा हूँ, अगर आप चाहो तो आ, मतलब ज़्यादा लीव्स, अलग-अलग स्टाइल्स के लीव्स जो है वो ऐड कर सकते हो, जिससे और भी ज़्यादा ऑर्गेनिक आपका डिज़ाइन दिखेगा। ओके, तो काफ़ी सही लग रहा है। और एक चीज़ जो मुझे करनी है वो है इस फ्रेम को सिलेक्ट करूँगा, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी फ्रेम यहाँ तक है, तो इसे मुझे छोटा करके हमारा जो मेन फ्रेम है उसमें फिट करना है। तो हम कंट्रोल होल्ड करेंगे और इस तरीके से इसे ड्रैग करेंगे जिससे ये प्रॉपरली यहाँ पर फिट हो जाए। और एक चीज़ जो हमें करनी है वो है मेन डोनट हमारा ब्लूबेरी वाला है, उसे छोड़कर हम बाकी के तीन डोनट सेलेक्ट करेंगे और इसे रोटेट कर देंगे 180 डिग्रीज पर। ठीक है, तो हमारा जो फर्स्ट मेन सीन है वो रेडी है, या फर्स्ट फ्रेम है वो रेडी है। अब सेकंड फ्रेम क्रिएट करेंगे, ऑल्ट होल्ड करके क्लिक करके ड्रैग करूंगा तो ये सेकंड फ्रेम यहाँ पर हमें मिल जाएगा। अब हम जाएंगे सेकंड फ्रेम में, और इस बार मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो ग्रीन वाला डोनट है वो ऊपर आ जाए इस तरीके से सेकेंड स्लाइड में। ठीक है, एंड फिर इसका जो साइज़ है वो मैं सेट कर दूंगा 800 पर, और इस डोनट का साइज़ मैं छोटा कर दूंगा, I think it was 600 या 500, 500 आई थिंक। इसे प्रॉपरली एडजस्ट करेंगे ताकि ये प्रॉपरली सेंटर में रहे इस तरीके से। एंड फिर से मैं इसे सेलेक्ट करूंगा, इसे रोटेट करके 0 पे सेट कर देंगे, और जो पहला हमारा डोनट था उसे मैं सेट कर दूंगा 180 डिग्रीज पर। यहाँ पर आपको खास ध्यान देना है क्योंकि बहुत इंट्रिक, बहुत इंट्रिकेट स्टेप्स है, मतलब अगर कोई भी मिस्टेक हुई तो पूरा जो डिज़ाइन है वो मेसी हो सकता है। और फिर इस टेक्स्ट की जो ओपेसिटी है वो ज़ीरो पे कर दूंगा। फिर मैं सेलेक्ट करूंगा ये ग्रीन टेक्स्ट, और एक्चुअली मैं हमें इस टेक्स्ट को इन सर्कल्स के साथ रखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि हम मेस्ड अप ना हो जाए और सब कुछ प्रॉपरली अरेंज रहे। यही चीज़ मैं यहाँ पर भी करना चाहता हूँ। फ्रेम वन में मुझे ऑलरेडी ये कर देना चाहिए था, बट ये स्टेप शायद मेरे से मिस हो गया। एनीवेज अभी कर देते हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे ब्लूबेरी सर्कल के ऊपर blueberry text, green apple circle circle के ऊपर ग्रीन एप्पल टेक्स्ट और कैरमल सर्कल के ऊपर कैरमल टेक्स्ट। ओके, अब मैं सिलेक्ट करूँगा ग्रीन एप्पल टेक्स्ट, इसे सेट कर देंगे 400 पर और अलाइन कर देंगे सेंटर में। और फिर मैं ग्रीन एप्पल सर्कल सेलेक्ट करूँगा जो हमने बहुत छोटा करके रखा था। और मेक श्योर करना है कि इसका साइज़ देख लूँ क्या साइज़ है इस सर्कल का, वो है 2214, तो मैं वो ही साइज़ दूंगा ग्रीन एप्पल सर्कल को भी 2214 और फिर अलाइन कर देंगे सेंटर में। तो slide one, frame one, frame two and finally फिर मैं इसे रोटेट कर दूंगा इन लीव्स को थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग, ताकि हमें animation मिले प्रोटोटाइप prototyping करते वक्त। तो इससे पहले हम आगे जाके और एक स्लाइड क्रिएट करें, चलिए पहले तो बेस समझ लेते हैं कैसे हमारा जो मेन प्रोटोटाइप है वो काम करेगा। तो मैं जाऊंगा प्रोटोटाइप सेक्शन में और यहाँ पर यहाँ से इस पॉइंट को लेके यहाँ पर कनेक्ट कर दूंगा कुछ ऐसे। फिर यहाँ पर जाना है, मेक श्योर करना है कि ऑन क्लिक से आप स्विच करें ऑन ड्रैग पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पर मैं इसे छोड़ दूंगा पुश पर। अगर बाय डिफ़ॉल्ट आपका स्मार्ट एनिमेट पे होगा तो इसे पुश पे सेट कर देना है। एरो जो है वो हमारा ऊपर के साइड होगा और एनिमेट मैचिंग लेयर्स को ऑन कर देंगे। और जो animation प्रीसेट है वो लिनियर पे होगा तो उसे हमें सेट कर देना है easy in and out back. And जो animation टाइम है वो 900 ms सही है, अगर आप चाहो तो कम ज़्यादा कर सकते हो, दैट्स फाइन. एंड फिर से मैं इस फ्रेम को लिंक कर दूंगा पहली फ्रेम से इस तरीके से, और सारी चीज़ें मैं सेम रखूंगा, बस यहाँ पर जाकर मुझे ऑन ड्रैग पर सेट करना है और जो एरो है उसे मैं नीचे की साइड कर दूंगा कुछ ऐसे। तो अब अगर मैं हमारा प्रोटोटाइप देखूँ तो हम तो हमें मिल जाता है ये बहुत ही कूल सा animation जो दिखने में काफ़ी कूल दिख रहा है। एक चीज़ जो मैं चेंज करना चाहूँगा वो है कि फर्स्ट फ्रेम में हम जाएंगे फिर से, और जो बाकी टेक्स्ट है जो विजिबल नहीं है, पता है हमने उस टेक्स्ट को वन पे सेट किया था, वन पिक्सल पे, तो उसी के साथ साथ मैं उन टेक्स्ट को, उन टेक्स्ट की जो ओपेसिटी है वो भी ज़ीरो कर दूंगा। तो इससे क्या होगा कि जब वो एनिमेट होंगे प्रोटोटाइप में तो वो प्रॉपरली ज़ीरो से उसकी जो ओपेसिटी है वो एनिमेट होगी, तो दिखने में और ज़्यादा स्मूथ दिखेगा। एंड दैट्स इट. काफ़ी सिंपल और इजी जैसा कि आपने देखा। और ये जो मैं आपको prototyping बता रहा हूँ ना, ये बहुत ही बेसिक लेवल की है, बट ये कॉन्सेप्ट आपको एक बार अच्छे से समझ गया ना तो आप बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोटोटाइप काफ़ी इजीली बना पाओगे, अपनी क्रिएटिविटी उसमें ऐड कर पाओगे। तो चलिए और एक बार देखते हैं कि मैंने कैसे किया। तो अब हम हमारा थर्ड फ्रेम बनाएंगे। अब अभी के लिए मैं फिर से इस जो prototyping के लिंक्स हैं उन्हें डिलीट कर देता हूँ। थर्ड फ्रेम बनाएंगे इस तरीके से। फिर सबसे पहले तो ये जो ग्रीन एप्पल टेक्स्ट है डिज़ाइन में जाना है, इसकी ओपेसिटी मैं ज़ीरो पे सेट कर दूंगा, टर्न ऑन कर दूंगा कैरमल टेक्स्ट को यहाँ पर 400 पर, अलाइन कर देंगे और फिर कैरमल का जो सर्कल था उसे सेलेक्ट करेंगे, सेम साइज़ लेंगे जो ग्रीन सर्कल है 2214, तो यहाँ पर जाएंगे ऐड कर देंगे 2214 और अलाइन कर देंगे यहाँ पर सेंटर में। एंड फिर जो है जाएंगे ऑटो लेआउट में और इसे ड्रैग करेंगे इस तरीके से। ऑल राइट, साइज़ फिर से देख लेंगे 800 और 500, तो इसे अब मैं सेट कर दूंगा 800 पर, रोटेशन 0 एंड इसे हम सेट कर देंगे 500 पर विद अ रोटेशन ऑफ 180। एंड फिर मैं जाकर एक्चुअली मैं इसे प्रॉपरली एडजस्ट कर सकता हूँ कुछ ऐसे। एंड फिर से जो लीव्स है उनको मैं थोड़ा सा रैंडम मूवमेंट यहाँ पर दे दूंगा। देयर वी गो। और फिर से हम उसी तरीके से लिंक करेंगे। यहाँ पर मैंने पहले कर दिया था बट अभी आपको क्योंकि समझ में आ गया तो आप इजीली बस आपको यहाँ पर जाना है, इसे लिंक करना है। मेक श्योर करना है कि मेक श्योर करें कि आप यहाँ से ऑन क्लिक की जगह पर ऑन ड्रैग पे इसे सेट करें। मैं जब प्रैक्टिस कर रहा था तब बहुत बार मेरे से ये वाला पॉइंट जो है ये मिस आउट हो जाता था और ये ऑन क्लिक पर ही रह जाता था, जिससे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती थी। और यहाँ पर आप प्रीव्यू देख सकते हो कि कैसा आपका जो है वो animation काम करेगा। यहाँ पर ये अप पे रहेगा, ओके। और फिर मैं यहाँ से इसे कनेक्ट कर दूंगा, इसे सेट कर देंगे ऑन ड्रैग, फिर मैं इसे कनेक्ट कर दूंगा यहाँ पर, सेट करेंगे ऑन ड्रैग और इसे सेट कर देंगे डाउन पर, डाउन एरो पर। एंड फिर इसे यहाँ पर सेट करेंगे on drag down arrow, okay सही है। तो चलिए इसे प्रीव्यू करते हैं एंड बूम, यहाँ पर हमारा जो प्रोटोटाइप है वो रेडी हो चुका है। जैसा कि आपने देखा बहुत ही सिंपल और इजी था इसे बनाना और हमने बहुत ही बेसिक कंसेप्ट लेकर इसे पूरा एनिमेट किया है अगेन। सो आई होप कि आपको ये वाला जो prototyping का लेसन है ये पसंद आया होगा। So that is a wrap guys. मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसा लगा आपको आज का ये figma prototyping tutorial और क्या मुझे और prototyping पे ट्यूटोरियल्स बनाने चाहिए या नहीं। वीडियो को लाइक करके आप अपना रिस्पॉन्स दे सकते हो, कमेंट करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एनीवेज, figma की जो कंप्लीट Playlist है उसकी लिंक मैंने यहाँ पर दी हुई है, तो आप जाके ज़रूर चेकआउट करें और इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हो Dope Motions और Nikhil Pawar पे। और इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.